हेलो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे नोकिया 2.4 में और Micromax इन 1B में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं डिस्प्ले से। दोनों की सेम है, 6.5 इंच की डिस्प्ले है दोनों फ़ोन की। दोनों का रेजोल्यूशन है 720 मल्टीपल सोलह सौ पिक्सल और दोनों ही फ़ोन में I P S L C display का यूज़ किया गया है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो नोकिया का है मीडियाटेक का पी ट्वेंटी टू का, सी पी यू है टू पॉइंट ज़ीरो गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर का और उसमें ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट और उसका जी पी यू है पावरफुल है एट थ्री टू ज़ीरो का। और Micromax का जो प्रोसेसर वो मीडियाटेक का है जी थर्टी फाइव का, सी पी यू है two point three gigahertz octa core का और उसमें ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट और उसका जी पी यू है पावरफुल है एट थ्री टू ज़ीरो का। बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की, दोनों का सेम है एंड्रॉइड टेन। बात करते हैं बैक कैमरे की, दोनों का सेम है, डुअल है तेरह प्लस टू मेगापिक्सल का। बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, दोनों का सेम है, पाँच मेगापिक्सल का दिया गया है। बात करते हैं बैटरी की, नोकिया में दी गई है पैंतालीस एम एच की और Micromax में दी गई है पाँच एम एच की और दोनों फ़ोन बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल सकते। बात करते हैं चार्जर की, दोनों में सेम है, टेन वाट का फास्ट चार्जर है। नोकिया में माइक्रो का सपोर्ट दिया गया है, Micromax में टाइप्स का सपोर्ट दिया गया है। बात करते हैं सिम की, तो आप दोनों फ़ोन में दो सिम और साथ में एसडी कार्ड डाल सकते हो और दोनों फ़ोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दिया गया है। बात करते हैं रैम की, नोकिया में दो जी बी और तीन जी बी की होगी और Micromax में दो जी बी और चार जी बी की है। बात करते हैं मेमोरी की, नोकिया में बत्तीस जी बी की, Micromax में है बत्तीस जी बी और चौंसठ जी बी की। बात करते हैं प्राइस की, नोकिया की जो स्पेक्टिव प्राइस है वो दस हज़ार के बीच में होगा और Micromax का है दो जी बी और बत्तीस जी बी का छः हज़ार नौ सौ नब्बे। तो फिर आपको दोनों फ़ोन से कौन सा फ़ोन पसंद है कौन ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।